नमस्कार, BeforePrint से मैं महेश शर्मा। फेसबुक नहीं जनाब, अब मेटा कहिए। फेसबुक कंपनी के ओनर mark zuckerberg ने फेसबुक की रीब्रांडिंग की है और नए नाम के बाद आपके लिए कितना बदल जाएगा फेसबुक, आपके social media अकाउंट का क्या होगा, ये सब बताने के लिए मैं आज आपके सामने फिर मौजूद हुआ हूँ। और सबसे पहले आप बताएं कि नौ दिन पहले फेसबुक का नाम बदलने की चर्चा social media पर जोर शोर से शुरू हुई। metaverse टेक्नोलॉजी का नाम आया और हो सकता है कि शीघ्र ही फेसबुक का नाम बदल जाए, इस तरह के कयास लगाए जाने लगे थे। लेकिन नौ दिन बाद ये बात सही साबित होगी ऐसा लोगों ने अनुमान नहीं लगाया था। ये भी कहा गया था कि कंपनी की सालाना कॉन्फ्रेंस में नए नाम का ऐलान कंपनी कर सकती है। हालांकि इसे फेसबुक ने सिरे से खारिज कर दिया था, लेकिन नौ दिन बाद वैसा ही सब कुछ हुआ। आखिर क्यों इतनी जल्दी इसकी घोषणा की गई, ये भी एक सवाल है। जैसे कि चर्चा थी कि social media company Facebook अब मेटा के नाम से जानी जाएगी, तो सवाल उठता है क्या नाम बदलने से फेसबुक के अकाउंट पर कोई असर होगा? फेसबुक के हिस्सा रहने वाले व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर भी इसका कोई असर होगा? क्या मेटा के लिए यूजर्स को अलग से कोई अकाउंट बनाने की जरूरत पड़ेगी? तो ये ऐसे सवाल हैं जो जि, जिनका जवाब जानने के लिए लोगों में उत्सुकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि फेसबुक का नाम क्यों बदला गया और उससे क्या होगा। दरअसल फेसबुक व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम समेत कई कंपनियों की पेरेंट कंपनी है और इसके सी ई ओ mark zuckerberg अपने सभी छोटे बड़े प्लेटफॉर्म को एक कंपनी के अंदर लाना चाहते थे। इस वजह से उन्होंने metaverse तैयार की। metaverse अब तिरानवे कंपनियों की पेरेंट कंपनी बन चुकी है। जुकरबर्ग का मानना है कि टेक्नोलॉजी की शुरुआत हमने की थी और हम इस रेस में पीछे नहीं रहना चाहते हैं। इसी वजह से metaverse को तैयार किया गया है। पिछले कुछ महीनों में फेसबुक लगातार किसी न किसी विवाद से घिरी रही है, सभी जानते हैं डाटा सिक्योरिटी को लेकर के, और कंपनी के ही कई पूर्व कर्मचारियों ने उसकी पॉलिसी के बारे में गंभीर खुलासे किए हैं। कई मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने इसे फेसबुक का नाम तक दे दिया। ऐसे में नाम बदलने से कंपनी को लेकर होने वाली निगेटिविटी थोड़ी कम हो सकती है, ऐसा कहा जा रहा है। metaverse पर फेसबुक ही नहीं बल्कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी जैसी बड़ी कंपनियां भी निवेश कर रही हैं। आपको बताते हैं कि ये आखिर ये metaverse है क्या और फेसबुक ने इसी नाम को क्यों चुना। तो वर्चुअल रियलिटी के नेक्स्ट लेवल को metaverse कहा जाता है, यानी आप आभासी दुनिया में विचरण कर सकेंगे और आपकी जो वर्चुअल आइडेंटिटी डिजिटल वर्ल्ड में किस तरह प्रवेश करेगी, किस तरह आप उसको उसका उपयोग कर सकेंगे, ये तमाम बातें हैं। आसान शब्दों में कहा जाए तो metaverse एक तरह की आभासी दुनिया ही होगी। इस तकनीक से आप वर्चुअल आइडेंटिटी के जरिए डिजिटल वर्ल्ड में एंटर कर सकेंगे, यानी एक पैरेलल वर्ल्ड जहां आपकी अलग पहचान होगी। उस पैरेलल वर्ल्ड में आप घूमने, सामान खरीदने से लेकर इस दुनिया में ही अपने दोस्तों रिश्तेदारों से मिल सकेंगे, चाहे वो जितनी भी दूरी पर हो। भविष्य में इस टेक्नोलॉजी के एडवांस वर्जन से चीज़ों को छूने और स्मेल करने का भी एहसास कर पाएंगे।
ऐसा कहा जाता है। और metaverse शब्द का सबसे पहले इस्तेमाल साइंस फिक्शन लेखक नील स्टीफेंस ने नाइनटीन नाइंटी टू में अपने नॉवेल स्नो क्रैश में किया था। तो metaverse पर अब साथ मिलेंगे social media के apps Facebook, WhatsApp, Instagram single long line से ओपन हो जाएंगे। तो आपके लिए ज़्यादा कुछ नहीं बदलेगा। जी हाँ, metaverse नाम होने से आपके फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम अकाउंट पर इसका कोई असर नहीं होगा। आप अपने लॉगिन I D और पासवर्ड से इन सभी social media प्लेटफॉर्म का पहले की तरह इस्तेमाल कर पाएंगे। ये हो सकता है कि आने वाले दिनों में कंपनी फेसबुक समेत इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और ऑकुलस जैसे ऐप को metaverse के साथ जोड़ दे, यानी सिंगल लॉगिन पर यूजर सभी ऐप का इस्तेमाल कर पाएंगे। इससे कंपनी को ये फायदा होगा कि जो यूजर इनमें से किसी ऐप को कई दिन तक ओपन नहीं करते हैं वो भी हमेशा ओपन ही रहेगा। metaverse नाम से लीगल बाउंड्रीज में भी क्या बदलाव आएगा ये आपको जानना चाहिए और ये हम बताते हैं आपको कि दरअसल एक साइट ने काफ़ी कुछ इस बारे में डिटेल दिया है। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट के वकील चिराग गुप्ता ने बताया, क्षमा कीजिएगा विराग गुप्ता नाम उनका, कि फेसबुक दो हज़ार चार में शुरू हुआ था। तब ये लोगों के सामाजिक स्तर पर जोड़ना चाहता था, बाद में कॉमर्शियल हो गया और भारत सहित दुनिया भर में फेसबुक के लिए सबसे बड़ा मार्केट है और भारत भी एक बड़ा मार्केट के रूप में उभरा। दो हज़ार सोलह में कंपनी ने इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक के डेटा का इंटीग्रेशन कर दिया। तब कंपनी ने किसी भी यूजर की सहमति नहीं ली। अब भारत में फेसबुक के चौंतीस करोड़, व्हाट्सएप के उनतालीस करोड़ और इंस्टाग्राम के आठ करोड़ के करीब यूजर्स हैं। ऐसे में फेसबुक अपनी रीब्रांडिंग कर खुद को नए ऑर्बिट में ले जाना चाहता है। तो सवाल भी कुछ उठते हैं कि क्या नई कंपनी का स्ट्रक्चर पुरानी कंपनी के जैसा ही होगा? भारतीय कंपनी क्या अमेरिकी कंपनी की हंड्रेड परसेंट सब्सिडरी रहेगी और उसकी जवाबदेही क्या होगी? क्या फेसबुक जो नई कंपनी है वो पूरे भारत में टैक्स देगी? नए I T नियम से जो ग्रीवेंस नोडल और कंप्लायंस ऑफिसर्स बनाए गए हैं वे नई कंपनी के होंगे या पुरानी कंपनी के? नई कंपनी सिर्फ अपना नाम और चेहरा बदल रही है, पूरा बिजनेस मॉड्यूल? यदि हाँ तो फिर सरकार इससे कैसे निपटेगी? ये जो पांच सवाल हैं ये एक अपने आप में काफ़ी अहम सवाल है, इनका जवाब लोग जानना चाहेंगे। आपको बता दें कि फेसबुक इसमें लगभग दस हजार एम्प्लॉइज को आउटसोर्स करने जा रहा है और इसके साथ ही साथ उसका लगभग अगर इंडियन करेंसी में कहा जाए तो तिहत्तर हजार लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट होगा और एक बड़ा बिजनेस वॉल्यूम पूरे वर्ल्ड में रहेगा और इससे काफ़ी कुछ business opportunity, job oriented opportunity इत्यादि इत्यादि का लाभ भारत को भी मिल सकता है। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।